Hello guys, welcome back to my channel, you are watching Technik India. अगर आप मेरे को पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को फॉलो कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियोस आती रहेंगी। पिछली वीडियो के अंदर मैंने iPhone 15 का बताया था कि क्यों आपको सिर्फ iPhone 15 खरीदना चाहिए, बट उसके अंदर बहुत सारे कंपैरिजन आ गए हैं। Literally 15, 15 plus, 15, 14 plus, 14 pro, 15 plus, 15 pro का इंडियन वर्जन लूँ, मतलब 15 प्रो यूएसए वर्जन लूँ या 15 प्लस इंडियन वर्जन लूँ, बहुत सारे क्वेश्चन है, तो सबको एक एक करके एड्रेस करेंगे अलग अलग वीडियोज़ में। तो आज की वीडियो है वो 15 वर्सेस 15 प्लस की कौन सा आपको खरीदना चाहिए, क्लैरिटी देने की कोशिश करूंगा। बिग बिलियन का प्राइस भी बताऊंगा, बिग बिलियन की Date भी क्या होगी वो भी अप्रॉक्सीमेट आपको बताऊंगा, बेस्ट कैसे किस प्राइस पे आप ले सकते हो वो भी बताऊंगा, ठीक है। अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, मेरा टेलीग्राम फॉलो करना, क्योंकि वहाँ स्पेसिफिक अच्छी डील्स आती है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। और बिग बिलियन में आपका सीरियसली बहुत फ़ायदा होने वाला है उसके अंदर। और इंस्टाग्राम पे काफ़ी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताता हूँ जो मैं कुछ तो यूट्यूब पे बता भी नहीं सकता, वो वाली भी मेरी इंस्टाग्राम पे होती है। सीधी बात करते हैं, नो बकवास, सीधा वीडियो के अंदर घुसते हैं। पहली चीज़, iPhone 15 बहुत अच्छा फ़ोन है कंपेयर टू पिछले साल iPhone 14 जो सेल में आया था, क्योंकि इसके अंदर एक सटल एडिशंस आए हैं बहुत बढ़िया, जैसे इसका कैमरा बहुत ज़्यादा अच्छा हो चुका है, इसके अलावा इसमें डायनेमिक आइलैंड आ चुका है, इसमें टाइप सी आ चुका है which is great, A sixteen bionic chip which is super fast duper fast, दोनों में ही है। ये सारी बातें जो मैं कर रहा हूँ ये दोनों में ही है। डिफरेंस लाए कहाँ कर जाता है, डिफरेंस करता है एक bigger screen in 15 plus and a bigger battery in 15 plus. तो देखो, अब आपको समझना इंपॉर्टेंट है कि भाई आप कौन से वाले यूज़र हो। बिफोर we get further मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि प्राइसिंग क्या एक्सपेक्टेड है, ठीक है, उसके ऊपर भी काफ़ी कुछ डिड्यूस होता है। फिफ्टी टू फिफ्टी टू थाउजेंड आ सकता है 15 इन बिग बिलियन डेज, ठीक है, एंड फिफ्टी एट टू सिक्सटी आ सकता है आपका 15 प्लस। ये रीचेबल कैसे है, आपके पास बढ़िया कार्ड होना चाहिए उसके लिए। बढ़िया कार्ड कौन सा है, Flipkart Axis credit card, link description में अप्लाई कर लोगे, उससे आपको 3 से 4 हज़ार का डिस्काउंट मिल जाता है। हज़ार रुपये का तो वो कूपन ही दे देते हैं बाय डिफ़ॉल्ट स्टार्टिंग में ही, तो which is again a plus, कोई नुकसान नहीं है उसको लेने में। इसके अलावा आपको airport lounge access, Swiggy 4% और पी वी आर वगैरह इन सब पे डिस्काउंट मिल जाता है उस कार्ड पे, तो आप अप्लाई कर सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि अदरवाइज़ बिना कार्ड के ये तीन तीन हज़ार प्राइस एक्स्ट्रा ही मान लो, ठीक है, 54 के आसपास बिना कार्ड के, और ये 62 के आसपास बिना कार्ड के, 63 भी हो सकता है 15 प्लस का। तो अब अंडरस्टैंडिंग की बात ये है, वन ट्वेंटी एट जी बी के अंदर डिफरेंस आठ हज़ार रुपये का है। तो अब आठ हज़ार रुपये में आपको ये समझना इंपॉर्टेंट है कि क्या मेरे लिए वो आठ हज़ार बिगर बैटरी और बिगर डिस्प्ले के लिए वर्थ it है या नहीं। दूसरी चीज़, आपने कितना लंबा इस फ़ोन को यूज़ करना है। अगर आप 3 से 4 साल यूज़ करना चाहते हैं फ़ोन को, ठीक है, तो आप डेफिनेटली बैटरी आपकी डिप्लीट होनी हुई दिखेगी, सही बात है। और इसके अलावा आपको ये लगेगा कि यार अगर मैं बड़ी बैटरी लूँगा तो डेफिनेटली बेटर बैटरी चलेगी, बिल्कुल सही बात है, गलत बात नहीं है। तो अगर आप ज़्यादा टाइम यूज़ करना चाहते हैं, लंबा टाइम यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको प्लस की बैटरी की वजह से आपको एक एज मिल जाएगा, ठीक है। बट आपको डिपेंड करेगा कि यार आपके आपको होल्डिंग कैपेसिटी कैसे है कि अगर आप ऐसे होल्ड करते हो तो आपका फ़ोन कंप्लीटली होल्ड हो जाता है 15 सीरीज़, तो आप 15 ही लीजिएगा। अगर 15 Plus के लिए आपके हाथ छोटे हैं तो 15 लेने में आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है कंपेयर टू 15, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी कि भाई आपकी रिक्वायरमेंट क्या है और उसके हिसाब से आप क्या परचेज़ करना चाहते हैं, क्योंकि 8000 हो सकता है आपके लिए बड़ी अमाउंट हो, हो सकता है आपके लिए ना हो, बट आपके लिए कंफर्टेबल है या नहीं वो आपको समझना पड़ेगा। इसके अलावा अगर बड़ी डिस्प्ले लेते हो ना, दोनों के अंदर सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट आता है नो डाउट, तो आपको 15 स्लाइटली फास्टर फील होगा क्योंकि रिफ्रेश रेट की वजह से स्मॉलर स्क्रीन पे थोड़ा फास्ट फील होता है कंपेयर टू लार्जर स्क्रीन। तो ऐसा नहीं है कि वो स्लो होगा, बट हाँ स्लाइटली यहाँ पे एज मेरे को लग रहा है कि 15 की तरफ आपका बनेगा। अगर आपको एकदम मतलब रिफ्रेश रेट आपके दिमाग में काफ़ी घूम रहा है तो आप 15 कंसिडर कर सकते हैं। अदरवाइज़ बड़ी डिस्प्ले है और बड़ी बैटरी दोनों ही हार्मफुल नहीं है, वो आपको डिसाइड करना है कि अगर आपका बजट नहीं है तो आप ये सोचिएगा कि आपको 8000 सस्ते में सब कुछ मिल रहा है, ठीक है, आपको कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं मिल रहा है इन टर्म्स ऑफ स्पेसिफिकेशन। तो आपको बस बैटरी एक्स्ट्रा मिल रही है जिसके लिए आप चार्जर साथ में ले सकते हो। और 15 की battery is good to be very honest, 15 Plus की battery is very good, but 15 की बैटरी is good. तो आपके हाथ में चार्जर या पावर बैंक होगा तो it solves most of the problem. और depending on display, display is good enough, 6.1 inch अच्छी डिस्प्ले होती है मेरे हिसाब से, काफ़ी बड़ी होती है। बट हाँ, अगर आपको इवन लार्जर डिस्प्ले चाहिए, आप किसी एंड्रॉइड फ़ोन से आ रहे हैं जो कि बड़ा हो, अल्ट्रा वाला फ़ोन हो, जैसे S twenty two, S twenty three ultra, S twenty four ultra types हो, तो आपके लिए 15 Plus एक बेटर फिट होने वाला है इन that case, क्योंकि आपके ऑब्वियसली आप यूज़ कर रहे होगे तो आपको पता है कि बड़ा फ़ोन आपके लिए रिक्वायरमेंट है। अदरवाइज़ ये सारा कंप्लीटली डिसीजन आपके बजट पे और आपकी यूजिबिलिटी पे ही आता है, या फिर आप लॉन्ग टर्म यूज़ करना चाहते हैं तो आप बैटरी को सोचते हुए प्लस की तरफ जा सकते हैं। यही था आज की वीडियो में, शॉर्ट एंड सिंपल रखते हैं। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट डाउन बिलो। फटाफट टेलीग्राम और इंस्टाग्राम फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पे आपको अपडेट, लूट डील सब कुछ मिलेगी और आपको बिग बिलियन सीजन में बहुत फ़ायदा होने वाला है। उसके अंदर बिग बिलियन की डेट एक्सपेक्टेड 27 सितंबर से लगभग 2 अक्टूबर के आसपास है। और चैनल पर नहीं हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।